हेलो दोस्तों तो केसे हैं आप लोग आज किस वीडियो में हम देखने वाले हैं समुंदर की एसी गटनाए जिने सुनकर आप कभी भी समुंदर के नजदीक में नहीं जाना चाहेंगे जिन लोगों ने भी इन गटनाओं का सामना किया वैं इन गटनाओं को अपनी पूरी लाइप में कभी नहीं बूल पाएंगे तो चलते हैं हमारी वीडियो की तरफ लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो नए दर सका हो हमारी चैनल को सबस्क्राइब कर लिए ताकि आप देख पाए हमारी वीडियो सबसे पहले ओडनी फोक्स दोस्तो इस सक्सिने कभी भी नए सोचा था की उससे समुंदर के सबसे खतरनाग जानवर का सामना करना पड़ेगा समुंदर में तेरने के दोरान ओडम पर एक बड़ी सार्क ने हमला कर दिया सारक का हमला इतना तेज़ था कि रोड़नी हवा में कापी ज़्यादा उसल गया उसके बाद सारक रोड़नी को दातों में जकड़ कर समुदर की गहराई में ले गई लेकिन रोड़नी अपनी पूरी तागत से उस वाइट सारक से लड़ता रहा जिसके बाद वहां के लोग उसे बोट में डालकर होश्पिटल ले जाते हैं आज भी रोड़नी फॉक्स के स्रीर पर सारक के दातों के इसान मौजूद है बेटनी हैमिलिटन बेटनी के उपर साल 2003 में एक सोल सरफर नाम से मूवी भी बन चुकी है जिसे लोगों ने काफी ज़्यदा पसंद किया जब बेटनी सिर्फ 13 साल की थी तब वहां हवाई की सबसे सांदार सरफर थी लेकिन एक दिन बेटनी पर एक सारक हमला कर देती है और उसका पूरा का पूरा हाथ खा जाती है गाईल आवस्ता में बेटनी को उसके प्रेंट्स होस्पिटल ले जाते हैं जहां उसे बचा लिया जाता है इस गटना के बावजूद बेटनी ने सर्फिंग करना नहीं छोड़ा और अपने एकसिडन्ट के दो मंथ बाद उसने बेट सर्फर का टाइटल जीत लिया माइक फेनिग माइक ओश्टिलिया के जाने माने सर्फर है जो कमपर्टिशन के दौरान पाने की उँची-ँची लहरों पर सर्फिंग कर रहे थे इसी दोरान पीचे से एक सार्क ने उस पर हमला कर दिया और फिर वहाँ पाने में डूबने लगा लेकिन माइक ने हार नहीं मानी और सार्क के मुहों पर लगातार मुमु के मारने लगा जिसकी वज़े से वहाँ सार्क के मुहों से बाहर निकल गया और तेर कर किनारे आ गया डॉल्फिन साल 2005 में लोगों की जान बचाने वाला एक ग्रूप न्यूजिलेंड के समुंदरी किनारे पर तेर रहा था तब ही उनके पास डॉल्फिन का एक ग्रूप आकर उनके चारों और गोल गोल चकर काटने लग गया तब उन्यूने डॉल्फिन के सरकल के बाहर देखा तो उन्हें वहाँ पर एक बड़ी सारक मसली दिखाई दी जो इन लोगों पर हमला करना चाहती थी लेकिन डॉल्फिन की वज़े से वह ऐसा नहीं कर पाई और डॉल्फिन ने भी इन लोगों का साथ तब तक नहीं छोड़ा जब तक हर वेक्ति किनारे तक ना पहुँचाया साल 2012 में 15 साल की एक लड़की को सारक ने अचानक से पाने के अंदर खिच लिया लेकिन किसमत से उसके नजदी उसकी मा थी जो अपनी बेटी को इस हालत में देखकर सारक से लड़ने के लिए पाने में कूद गई और काभी कोशिश करने के बाद अपनी बेटी को मौत के मुझ से बचा कर होस्पिटल तक पहुचा दिया दोस्तो इस तरह से एक मा ने अपनी बेटी के लिए जान दाओ पर लगा कर अपनी बेटी की जान बचाई तो बस दोस्तो इस वीडियो में इतना ही उम्मीद है वीडियो आपको थोड़ा पसंद आया होगा इस वीडियो को थोड़ा लाइक थोड़ा शेर जरूर करे हमारे चन्दर कर नए हो तो हमारे चैनल को थोड़ा सा सब्सक्राइब जरूर कर दे ताकि आप देख पाए हमारे वीडियो सबसे पहले वीडियो देखने के लिए धन्यवाल और अंत में जैहिं दोस्तो